नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि respizen nasal spray का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, respizen nasal spray का उपयोग कैसे करना चाहिए और respizen nasal spray की वजह से क्या side effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि respizen nasal spray का उपयोग करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। रेस्पिजेन एक ब्रांड नेम है। respizen nasal spray के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन मोमेटासोन होता है। respizen nasal spray का उपयोग नजला और एलर्जी के लक्षणों से राहत पाने के लिए किया जाता है। एलर्जी या नजला के लक्षण जैसे नाक से पानी बहना, नाक में खुजली होना, छींक आना और नाक का बंद होना आदि लक्षणों से राहत पाने के लिए respizen nasal spray का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा नाक के अंदर की सूजन को कम करने के लिए भी respizen nasal spray का उपयोग किया जाता है। Side effects की बात करें तो वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में respizen nasal spray की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में respizen nasal spray की वजह से कुछ side effects हो सकते हैं, जैसे सिरदर्द होना, नाक से खून आना, नाक के अंदर जलन, दर्द, खुजली या सूखापन होना, मुंह का स्वाद खराब होना, मुंह से बदबू आना, आंखों में जलन, आंखों में लालपन और आंखों में धुंधलापन होना आदि side effects respizen nasal spray की वजह से हो सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति को respizen nasal spray का उपयोग करने के बाद नाक के अंदर जलन, दर्द, खुजली या नाक से खून ज्यादा आता है या ऐसा कोई लक्षण लगातार बना रहता है तो ऐसे व्यक्तियों के लिए respizen nasal spray का उपयोग करना रिकमेंडेड नहीं है। अब हम डिस्कस करेंगे कि respizen nasal spray का इस्तेमाल कैसे करना रिकमेंडेड होता है। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर respizen nasal spray की एक स्प्रे को दिन में दो बार नाक में डालने की सलाह देते हैं। respizen nasal spray को डालने से पहले आपको अपने सिर को थोड़ा सा आगे की तरफ झुका लेना चाहिए और उसके बाद respizen nasal spray को नाक में डालकर दबा देना चाहिए। respizen nasal spray का उपयोग करते समय नाक के दूसरे छिद्र को एक उंगली की मदद से बंद कर लेना चाहिए। respizen nasal spray को लेटकर या सिर को पीछे की तरफ झुकाकर नहीं डालना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि respizen nasal spray का इस्तेमाल करते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। 18 साल से कम उम्र के बच्चों में respizen nasal spray का उपयोग लंबे समय तक या बार-बार नहीं करना चाहिए, क्योंकि लंबे समय तक बच्चों में respizen nasal spray का उपयोग करने की वजह से बच्चों की हाइट या ग्रोथ प्रभावित हो सकती है। respizen nasal spray के अंदर मोमेटासोन स्टेरॉयड दवा मौजूद होती है।
जिसका लंबे समय तक बच्चों में उपयोग करने की वजह से बच्चों की ग्रोथ धीमी या कम हो सकती है। आपको अपनी नेजल स्प्रे को दूसरे व्यक्तियों को कभी भी इस्तेमाल करने के लिए नहीं देना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने की वजह से इन्फेक्शन आसानी से एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है। respizen nasal spray का लगातार 12 सप्ताह से अधिक उपयोग करना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए respizen nasal spray का इस्तेमाल बार बार या ज्यादा लंबे समय तक नहीं करना चाहिए। respizen nasal spray की नई बोतल का उपयोग करने से पहले या यदि आपने respizen nasal spray का उपयोग पाँच दिन से अधिक नहीं किया है तो respizen nasal spray की पहली स्प्रे को बाहर की तरफ फेंक देना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए respizen nasal spray का उपयोग करना रिकमेंडेड नहीं है और अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि respizen nasal spray स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए डॉक्टर केवल बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने पर ही स्तनपान करा रही महिलाओं को respizen nasal spray का उपयोग करने की सलाह देते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका respizen nasal spray से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।